स्वागत और अभिनंदन आप सभी का THE DEBATE में। मैं ब्रजेश मिश्रा हूं। बहनों भाइयों, बढ़ती हुई महंगाई ने पूरे देश में हाहाकार मचा रखा है। विशेष तौर पर आम आदमी, निम्न मध्यम वर्ग, गरीब और मध्यम वर्ग, सैलरीड क्लास महंगाई के चलते बेहद परेशान है और महंगाई ने खासी तबाही मचा रखी है। आर्थिक मंदी, कोरोना के दौरान हुआ लॉकडाउन और इस दौरान हजारों लाखों करोड़ों लोगों का रोजगार धंधा चला जाना, उनकी नौकरियां चला जाना, उनकी कमाई घट जाना, जीडीपी जब नकारात्मक में चल रही हो उस वक्त महंगाई का लगातार बढ़ना ये किसी भी समाज के लिए शुभ संकेत नहीं माना जाना चाहिए। ये निश्चित तौर पर बेहद परेशानी का विषय है। महंगाई जिस प्रकार से अपना मुंह बड़ा करती जा रही है, गरीब और जरूरतमंदों की जिंदगी उतनी ही कठिन होती जा रही है। जीवन जीना अब मुश्किल होता जा रहा है। जीवन जीने के खर्चे और जिंदगी गुजारने के जो खर्चे हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं और सिर्फ किसी एक सेक्टर में नहीं बल्कि सभी क्षेत्रों में महंगाई बड़ी व्यापक रूप से और बड़ी तेजी से बढ़ रही है और हुकूमतें इसको नियंत्रण करने में नाकाम साबित हो रही हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि सरकार के पास इनको नियंत्रित करने की कोई नीति ही नहीं है। बेशुमार महंगाई है, वो भी तब जब लोगों की आमदनी घट रही है, वो भी तब जब लोगों की नौकरियां चली गई हैं, वो भी तब जब लोगों के काम धंधे बंद हो गए हैं, वो भी तब जब बारह करोड़ से ज्यादा लोग कोरोना के चलते बेरोजगार हो गए हों। इन हालात में देश में लगातार महंगाई बढ़ना यह व्यापक और बड़ी चिंता का विमर्श होना चाहिए। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, ईंधन की कीमतें, घरेलू गैस सिलेंडर की बढ़ती कीमतें, ये बेहद चिंता में डालने वाली हैं। और आप ये मत समझें कि अगर ईंधन की कीमतें बढ़ती हैं PETROL डीजल की या गैस सिलेंडर की तो उसका प्रभाव सिर्फ किसी एक व्यक्ति पर पड़ता है। जी नहीं, उसका प्रभाव सब पर पड़ता है, स्टूडेंट से लेके कारपोरेट सेक्टर तक, सब्जी खरीदने वाले से लेके देश की जीडीपी तक, सब पर उसका व्यापक और परेशान करने वाला असर होता है। आम आदमी के पास विकल्प सीमित होते जा रहे हैं, लोगों की बचत खत्म हो रही है, जितना कमा रहे हैं वो उनकी जी-, जीवन चलाने के लिए मुश्किल हो रहा है। और अनियंत्रित कीमतें ये बताती हैं कि सरकार के पास पॉलिसी नाम की कोई ऐसी चीज नहीं है जहां पर वो इनको नियंत्रित कर सके। न तो सरकार का कोई ऐसी प्रतिबद्धता है और न सरकार का कोई ऐसा इरादा दिखाई दे रहा है।
दस दिनों के भीतर बहनों भाइयों, गैस सिलेंडर की कीमतें आसमान छू रही हैं। आज लखनऊ में आठ सौ दो रुपए का सिलेंडर मिल रहा है घरेलू के इस्तेमाल का, आठ सौ दो रुपया। आप कल्पना कर सकते हैं, यही सिलेंडर एक साल पहले साढ़े पांच सौ रुपए में मिल रहा था, आज वो सिलेंडर आठ सौ रुपए का मिल रहा है। कहां से भरेंगे लोग पैसे? गरीब कहां जाएगा जिसने उज्ज्वला योजना में सिलेंडर लेकर रखा हुआ है, उसके पास ये पैसे कहां से आएंगे? क्या उसके बारे में एक बार भी सोचा गया? आपकी सैलरी ज्यादा है, अगर आप ज्यादा कमाते हैं, हो सकता है कि आप पर प्रभाव न पड़ रहा हो, आप उसको उस प्रकार से व्यापक न देख पा रहे हो, लेकिन उनका सोचिए जिनकी आमदनी सीमित है, जो बहुत थोड़े पैसे में जीवन का गुजारा करते हैं, वो किन कठिनाइयों भरे जीवन जी रहे हैं। जिनके घरों में दो सब्जियां बनती थी, आज वो एक सब्जी से काम चला रहे हैं। जिनके पास एक सब्जियां थी, आज वो दाल पर सीमित हो गए हैं। लोगों ने अपनी जरूरतें घटा ली हैं। ये चिंता का विषय है देश के लिए। स्टूडेंट्स हों, किसान हों, व्यापारी हों, आम आदमी हो, नौकरी पेशा वाला व्यक्ति हो, महिलाएं हों, ट्रांसपोर्टेशन हो, हर चीज की कीमत महंगी होती जा रही है। पिछले एक साल के भीतर आपने सत्रह रुपए PETROL और पंद्रह रुपए डीजल की कीमतें बढ़ा दी, और PETROL डीजल ऐसा हो गया कि डेली दाम बढ़ रहा है, लगातार सात दिन से उसकी कीमतें बढ़ाई जा रही हैं। दो साल पहले के हालात आप देख लें और आज के हालात देख लें, बहत्तर रुपए का PETROL आज नब्बे रुपए पहुंच रहा है, छाछठ रुपए वाला डीजल दो साल पहले का आज अस्सी रुपए पार कर चुका है। तो आप क्या समझते हैं ये इसका असर समाज पर नहीं पड़ेगा? महंगाई का कारण यही है कि पांच सौ का सिलेंडर आठ सौ में मिलेगा, कोई अपना घर कैसे चलाएगा? आप हर व्यक्ति को अमीर मानकर चल रहे हैं, जबकि इस देश में की एक बड़ी तादाद है करोड़ों लोगों की जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, गरीबी की भी रेखा के नीचे हैं। और इस कोरोना के बाद तो आप कल्पना ही मत करिए। तो अगर दाम बांधे नहीं गए, दाम नियंत्रित नहीं किए गए, तो यकीन मानिए आने वाले समय में लोगों के समक्ष चुनौतियां और विकराल और बड़ी होंगी। महंगाई ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। सब्जियों के दाम बढ़ गए हैं, खाद्यान्न के दाम बढ़ गए हैं, ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो गया है, बच्चों की स्कूल की फीस बढ़ गई है। पूरे देश में सबसे महंगी बिजली UTTAR PRADESH में मिलती है। PETROL डीजल सबसे महंगा इस आसपास हिंदी पट्टी क्षेत्र में कहीं मिलता है, UTTAR PRADESH में मिलता है। घरेलू गैस की कीमतों का क्या हाल है? आठ सौ रुपए के ऊपर सिलेंडर चला गया।
तो आदमी करे क्या, खाए क्या, क्या विकल्प है सरकारों के पास? और ये उस, उन लोगों की सरकार में हो रहा है जिन्होंने नारा दिया था, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार फलाने की सरकार। उस सरकार में यह हो रहा है जब दस रुपया का एक रुपया कीमत बढ़ने पे हंगामे होते थे, विपक्ष सड़कों पर होता था। आज पिछले एक साल के भीतर इक्यासी बार दाम बढ़ा दिए गए, इक्यासी टाइम्स। तो ये तो सरकार की नीतियों को की विफलता का परिचायक है। एक तरफ आप उधर दाम बढ़ाते चले जा रहे हैं और जो भी UTTAR PRADESH के लोग हैं उनको जानकर बहुत दुख होगा कि पिछले चार सालों में भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत ने UTTAR PRADESH में गन्ना की कीमत ही नहीं बढ़ाई। कल हुई कैबिनेट बाई सर्कुलेशन के जरिए UP गवर्नमेंट ने दाम फिर वही कर दिए, चार साल से कीमत ही नहीं बढ़ाई। तीन सौ दस और तीन सौ पंद्रह रुपया प्रति क्विंटल, ये पिछले चार साल से चला आ रहा है। क्या गन्ना फ्री में उगाता है क्या? गन्ने का बीज, सिंचाई की कीमत, डीजल, इलेक्ट्रिसिटी, केमिकल, उसकी ढुलाई, उसमें लगने वाला मानव श्रम, क्या ये मुफ्त में आता है? चार साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने गन्ना की कीमतें नहीं बढ़ाई। PETROL डीजल के दाम यहां पहुंच गए हैं, यूरिया के दाम आसमान पर हैं। ये गरीब किसान क्या करेगा? इसको आपने चार साल से इसके दाम स्थिर करके रखे हैं, क्यों? अड़तालीस लाख गन्ना किसान है UTTAR PRADESH के भीतर और देश का इक्यावन फीसदी गन्ना UTTAR PRADESH में उगाया जाता है। पूरे देश में जो चीनी का उत्पादन है अड़तीस परसेंट अकेले हमारा UTTAR PRADESH तैयार करता है और यहां के गन्ना किसानों को ऐसे ही छोड़ दिया गया। चार साल से आप गन्ना की कीमतें नहीं बढ़ी हैं और महंगाई की कीमत बढ़ती जा रही है। आपका डीजल PETROL का रेट बढ़ेगा, बिजली का रेट बढ़ेगा, सब्जियों का रेट बढ़ेगा, सरकारी टैक्सेस बढ़ेंगे, दस तरह के सेस लगाएंगे आप, लेकिन गन्ना की कीमत नहीं बढ़ाएंगे। क्यों नहीं बढ़ाएंगे भाई? आपकी चीज रोज महंगी होगी, किसान की चीज को आप चार साल से कंट्रोल करके बैठे हैं। कारण ये महंगाई UTTAR PRADESH ही नहीं पूरे भारतीय समाज के लिए घातक है। और महंगाई का लगातार बेकाबू होना ये निहायत अनुचित बात है। सरकारों को इस पर तत्काल प्रभाव से ध्यान देने की आवश्यकता है।
इस वक्त जिंदगी आसान है, जिंदगी जीना कठिन होता जा रहा है, विशेष तौर पर गरीबों के लिए, निम्न मध्यम वर्ग के लिए, मध्यम वर्ग के लिए, सैलरीड क्लास के लिए। तो हम किस प्रकार की पॉलिसीज बना रहे हैं? क्या वो पॉलिसीज जिनसे सिर्फ कारपोरेट को फायदा हो, मुनाफाखोर तेल कंपनियों को फायदा हो, मुनाफाखोर गैस कंपनियों को फायदा हो? क्योंकि चार सालों से तो आपने गन्ना की कीमतें बढ़ाई नहीं। देवरिया से लेकर बाग तक, बागपत तक की बेल्ट पे गन्ना उगाया जाता है UTTAR PRADESH में। लाखों किसान भाई ऐसे ही बैठा है इस उम्मीद में कि आप उसके हक में फैसला करेंगे, नहीं किया आपने। कुछ बयान सुने, फिर इस DEBATE को आगे बढ़ाते हैं।
पिछले साल का ही बोलो पेमेंट नहीं आया, अब इस साल का आवेगा दो साल में हम कहाँ जाएंगे? बढ़ोतरी करके न तो बताया थे तो हमें।
ये मिल वाले पेमेंट नहीं दे रहे और जो था उसमें तो भी घटाना सोच रहे। बताओ किसान कहाँ जाएगा।
महीने का बजट बजट जाता है और चीनी दाल वगैरह सब महंगी हो रही है, तो घर चलाने में परेशानी हो जाती है महिलाओं को।
सबको परेशानी है। अब वो गाड़ी है तो चलानी ही पड़ती है, क्या किया जाए।
किसान भाइयों के उत्थान के लिए लगातार प्रयासरत है सरकार, लगातार उनकी आमदनी दुगनी करना, एमएसपी को लेकर हम सबसे तेजी से आगे बढ़े। इन लोगों ने कोई काम नहीं किया था, बल्कि इन्होंने तो जमीनें किसानों की छीनने का काम किया था।
सरकार में आने से पहले पंद्रह दिन में पूरा भुगतान करने का वादा कर रहे थे। अब किसान की ऐसा लगता है कि सरकार ने किसान के साथ पूरी तरह उसका गला घोटने का इंतजाम कर लिया है, मन बना लिया है।
एक रुपया नहीं बढ़ाया UTTAR PRADESH में गन्ने का रेट। भाई योगी जी इतने कमजोर थोड़ा है कि मायावती ने चालीस चालीस दो बार बढ़ा दिए, अखिलेश यादव ने चालीस रुपए बढ़ा दिए, क्या उनसे कमजोर है क्या अखिलेश मुख्यमंत्री UTTAR PRADESH के? जो पिछला भी बारह हजार करोड़ रुपए के आसपास है वो भी नहीं दे रहे।
UTTAR PRADESH की सरकार योगी आदित्यनाथ रोज झूठ बोलते हैं और लफाजी करते हैं, इससे किसानों की आय दुगनी नहीं होने वाली।
बढ़ती हुई महंगाई ये बहुत चिंताजनक बात है। मुझे याद है कि पिछले साल पाँच सौ नवासी रुपए का एक सिलेंडर मिलता था और आज आठ सौ दो रुपए का मिल रहा है लखनऊ में। हो सकता है कल सुबह जब आप जगें तो ये कीमत और बढ़ी हुई मिले। दस दिन के भीतर दो बार कीमत बढ़ा दी गई। ऐसा इतिहास में नहीं हुआ होगा कि इस प्रकार से कीमतों को बढ़ाया जाए। डीजल और PETROL में तो आग लगी हुई है, कोई कैसे इस्तेमाल करेगा? क्या ट्रांसपोर्टेशन महंगा होने से कीमतें नहीं बढ़ेंगी? और इसका इंपैक्ट किस पे आता है? एंड ऑफ द डे आम आदमी पे, गरीब पे आता है, जिनकी जेबें भरी हुई हैं, जिनके मुंह में नोट भरी हुई हैं, जिनके पेट फूले हुए हैं खा खा के, उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पर गरीब पिसता है, गरीब मरता है इसमें। हमें उसकी चिंता करने की आवश्यकता है। आज की DEBATE में मेरे साथ ओपी सिंह हैं भारतीय जनता पार्टी से, जूही सिंह समाजवादी पार्टी से।